तो अब मैं GTA 5 पे क्लिक करूंगा, देखते हैं भाई लोडिंग स्पीड कितनी है। हद है यार, एक सेकंड भी नहीं लगा, जैसी वो स्क्रीन आई उसके बाद ही गेम स्टार्ट हो गई सीधा। ब्रूनो ना मेरे को देख रहा है वीडियो बनाते हुए और सोच रहा होगा ये कैमरा से क्यों बातें करे जा रहा है पागलों की तरह। जैसे कि आप सबको पता ही है इंडिया में PlayStation 5 अभी तक लॉन्च नहीं हुई है, बट मेरे पास भाई ये एक डेढ़ महीना पहले ही आ चुकी थी, जो कि, कि मैंने दुबई से इंपोर्ट करवाई थी। बट भाई शुरू शुरू का शौक था, उसके बाद शौक तो खैर अभी भी है खेलने का, बट पिछले ना पंद्रह से बीस दिन, बीस दिन से भी ज़्यादा से मैंने ना PlayStation 5 को हाथ तक भी नहीं लगाया, तो खेलना तो दूर की बात है। अब इसके पीछे रीज़न बताऊँ तो भाई गेम्स है, गेम्स ही नहीं है। कॉल ऑफ ड्यूटी लाया मैं, कोल्ड वॉर वो मैंने कंप्लीट कर दी, स्पाइडरमैन मैं पहले ही मतलब कंप्लीट कर चुका था। इसके अलावा PlayStation 5 के कोई नई टाइटल्स आई नहीं है, वही PlayStation 4 वाले टाइटल्स है। तो मैंने सोचा यार थोड़ी पुरानी गेम्स के मजे ले लिए जाए। फिलहाल मेरे पास यहाँ पर तीन टाइटल्स है, जिसमें से नई वाली स्पाइडरमैन मैं खेल चुका हूँ, ये बीच वाली, ये है 2018 वाली स्पाइडरमैन, और ये है हम सब, नहीं ये नहीं, कहाँ गई, ये है, ये ये है भाई हम सबकी फेवरेट GTA 5। मतलब भाई इस गेम की ना अलग ही फैन फॉलोइंग है। पीसी में खेल लो, PS3 में खेल लो, PS4 में खेल लो, PS5 में आज हम खेलने वाले हैं। हालांकि PlayStation 5 की अभी जो कह रहे थे ना वो अपडेटेड वाली GTA 5 आएगी जो इसी कंसोल के लिए होगी, वो रिलीज नहीं हुई है। ये PS4 की ही डिस्क है, आप देख सकते हो प्रीमियम एडिशन वाली। तो इसको मैं आज ना अपने PlayStation 5 में इंस्टॉल करके देखूंगा, थोड़ा सा खेलूंगा भी पूरी हाई सेटिंग्स में। फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसी परफॉर्मेंस दे रही है PlayStation 4 की GTA 5 PlayStation 5 में। सबसे पहले तो भाई अनबॉक्सिंग ही कर लूँ, बिल्कुल चमचमाती डिस्क लेकर आया हूँ Gamesouk.in के स्टोर से। गेमिंग पीसी बिल्ड वगैरह करवाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैं वेबसाइट का लिंक दे दूंगा। Custom Pc बिल्ड का फॉर्म भर के आप जो है वो ऑर्डर कर सकते हो, इंडिया में कहीं पर भी हर जगह डिलीवर कर देते हैं भाई वो। वैसे वो क्या बोल रहा हूँ, मेरा अपना ही स्टोर है भाई Gamesouk.in, तो ट्रस्ट फैक्टर की तो खैर कोई बात ही नहीं आएगी। ओपन करने के बाद भैया अपनी GTA 5 की डिस्क निकल जाती है और साथ में निकलता है एक ह्यूज सा मैप। मुझे खुद याद नहीं है भाई मैं कितनी बार अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ शायद से GTA 5 की। एक बार पीसी के लिए करी थी, PS4 के लिए करी थी, अब फाइनली PS5 के लिए कर रहा हूँ, हालांकि है PS4 की। तो ये देखो भाई मैप पूरा खोल के दिखाता हूँ मैं, क्या ह्यूज है देखना, ओए होए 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 गजब। ऐसे मेरे पास तीन मैप हो गए हैं, बताना किसी को चाहिए हो तो भैया मैप का ही गिव अवे कर देंगे। इसके अलावा एक GTA 5 ऑनलाइन का कोड दे रखा है पीछे, जिसमें से आप कुछ कंटेंट्स डाउनलोड कर सकते हो। कोड मैं ऑब्वियसली वहां तक नहीं दिखा सकता। बाकी एक बुकलेट मिलती है जिसके अंदर थोड़े बहुत कंट्रोल्स के बारे में लिखा है, ये हमें ज़रूरत है नहीं भाई, इतने साल से खेल रहे हैं हम GTA 5। फाइनली आ जाती है अपनी डिस्क। वेट कर रहा हूँ भाई मैं कब मैं फटाफट से वो वाली डिस्क खरीदूँ जिसमें PlayStation 5 लिखा आएगा, बट अभी यही काम आएगी अपने। डिस्क को इंसर्ट करते हैं, पहले से ही शायद से कोई डिस्क डली हुई है ना इसमें, हाँ कॉल ऑफ ड्यूटी की डली हुई है, कोल्ड वॉर।
अब डाल देता हूँ मैं फटाफट से जी टी ए फाइव। हो जा हो जा रे, चलेगी तो सही, खैर वो तो मुझे पता है, ऑब्वियसली बात है, पी एस फोर की गेम्स रन करती है पी एस फाइव में। ये लो जी आ गई है और ये मैं कंट्रोलर ले आया हूँ। कंट्रोलर बड़ा प्यारा लगता है मुझे। देखते हैं कितने जी बी का डेटा आने वाला है। Thirty five point nine eight G B का डेटा जो है वो कॉपी हो रहा है, पचपन मिनट दिखा रहा है, जल्दी हो जाएगा। पी एस फाइव है भाई, खतरनाक स्पीड वाली एस एस डी जो लगी हुई है। अरे एक चीज़ मैं नोटिस कर पा रहा हूँ, यहाँ पर लिखा है स्टार्ट विदाउट अपडेटिंग, तो ये अपडेट फाइल कॉपी हो रही है भाई। एक बार करके देखे कि क्या ये स्टार्ट हो जाएगी, मतलब डायरेक्टली भाई डिस्क डालते ही कोई भी डेटा कॉपी नहीं। ओ भाई सही में स्टार्ट हो गई गेम, मतलब कोई भी डेटा कॉपी नहीं हुआ। और ये मेरे पीछे ना ब्रूनो देख रहा है कब मैं कंट्रोलर नीचे रखूं और कब ये उठा के उसको चबाए। ना ना बेटा, हाँ ये गलती नहीं करूंगा मैं। फाइनली गेम ऑन हो चुकी है अपनी। अब क्योंकि इसमें एस एस डी लगी है तो अल्ट्रा फास्ट वाली लोडिंग होएगी, लोडिंग का तो नामो निशान ही नहीं मिलेगा। मैंने ये चीज़ नोटिस करी थी पी एस थ्री और पी एस फोर में काफ़ी लोडिंग होती थी, जबकि पी एस, मेरी पी एस क्या सॉरी पी सी में मेरी बहुत कम लोडिंग होती थी। और इसमें देखो भाई, इसमें भी ज़्यादा लोडिंग होती है नहीं। अच्छा नहीं हो रही है भाई इंस्टॉल, ये देखो यहाँ लिखा आ रहा है इंस्टॉलिंग थ्री परसेंट, अब आपको दिखेगा थोड़ा सा, तो इंस्टॉल होने देते हैं भैया।
A few minutes later.
यही है वो गुनहगार जिसने मेरी कॉल ऑफ ड्यूटी की डिस्क का पूरा कवर खा गया था। मतलब मैंने दुबई से मंगवाई भाई वो गेम इतनी महंगी, और ये चबा गए रातों रात, पता भी नहीं चला। सुबह उठ के देखा तो तबाह हो चुकी थी। इंस्टॉलेशन सुपर फास्ट थी, बहुत जल्दी हो गई। अब फटाफट से ऑन कर लेते हैं, स्टोरी मोड चल चुका है। ओए होए होए होए, ये सीन देख के ना भाई पुरानी यादें ताज़ा हो जाती है, थोड़ी सी वॉल्यूम कर देते हैं भाई। ओए होए होए, ग्राफिक्स यार बहुत तगड़े लग रहे हैं मेरे को। मतलब पी एस फोर के कंपैरिजन में तो हद से ज़्यादा तगड़े तो नहीं कह सकते, बट हाँ है तगड़े। हालांकि मैं पी सी में जो खेलता हूँ अपने ट्वेंटी एटी टी आई में, उस लेवल के आप कह सकते हो ग्राफिक्स आ रहे हैं। मतलब सही है यार, ट्वेंटी एटी टी आई खाली कार्ड ही कार्ड था, इतना महंगा एक लाख तीस हज़ार का, और ये कंसोल पचास हज़ार में आपको मिलेगा, तो काबिल तारीफ़ है। जबकि अभी तो जो जी टी ए फाइव है ना वो ऑप्टिमाइज भी नहीं हुई है भाई पी एस फाइव के अकॉर्डिंग। तो इनको थोड़ा डराना है ताकि अंदर भगे। चलो भाई चलो चलो, कटो यहाँ से, कटो कटो कटो, अंदर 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 भाई अंदर निकलो। पहले मैं सेटिंग्स में जाके देख लेता हूँ भाई अपना ग्राफिक्स सेटिंग्स का पूरा सीन। डिस्प्ले में तो यार कुछ सेटिंग्स का आ नहीं रहा सीन, सब टाइटल्स आ रहा है बस ऑन ऑफ करने का। ये क्या चीज़ है, चलो छोड़ो, वैसे तो ग्राफिक्स तगड़े ही लग रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चल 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 निकलो, अब बॉम्ब ब्लास्ट करना है। खैर ये वाला मिशन तो भाई रटा हुआ होगा सबको, एक एक को फ़ोन निकाल के, और ये बूम। ओ मेरे इसमें भी आ रही है आवाज़, वेरी गुड। ओ तेरी भाई देख रहे हो, मतलब इतनी बड़ी स्क्रीन में, खैर आपको तो पता नहीं चल रहा होगा कैमरा पे कि क्या सीन है, बट भाई मुझे तो नेक्स्ट लेवल मज़ा आ रहा है। अब लूटना है सारा पैसा का पैसा। चलो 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 वॉल्ट के अंदर। ओए होए होए, लूट लो लूट लो सारा, जल्दी जल्दी जल्दी। भाई सही में अच्छे लग रहे हैं यार ग्राफिक्स। मैंने मतलब एक्सपेक्ट नहीं किया था कि फोर के ये सिक्सटी फाइव इंचज़ का टीवी है मेरा, तो मुझे लगा था इतने बड़े टीवी में हल्का फुल्का हो सकता है पिक्सल फटे, बट ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा है। फोर के में बहुत तगड़ी क्वालिटी आ रही है। वो देखो आ, अब देखो आप माइकल की शक्ल, मतलब कितनी तगड़ी भाई साहब डिटेलिंग है एक एक, उसकी झूरिया तक दिख रही है। आ, मैं स्विच करता हूँ फटाफट और ये पट से मारेंगे हेडशॉट। चल भैया हट। One lakh seventy nine thousand dollar की हमने रॉबरी करी है। ये तो छोटी मोटी रॉबरी है भैया, आपको पता ही है। मैंने अपने जी टी ए फाइव जो मैं पी सी में मोड्स डाल के खेलता हूँ उसमें तो करोड़ों की जो है चोरियाँ करी हुई है। आर वन से कवर ले लेते हैं फटाफट से। खोलो खोलो खोलो, अब आएगा बाहर मज़ा। असली में जो बाहर की वो है ना वो पता चलेगी कैसी है, मतलब बाहर के ग्राफिक्स। अंदर के तो फिर भी चलो अच्छे आ रहे हैं, बाहर जब बहुत चीज़ें आएगी, बर्फ़ आएगी, गाड़ी आएगी, तब असलियत पता चल जाएगी। यहाँ से पहले स्विच दबाना है, लेट्स गो। अब देखना भाई लोग क्वालिटी, ओए होए होए भाई बहुत सही लग रहा है, मतलब बिल्कुल नहीं फील हो रहा कि पचास हज़ार का कंसोल है ये। ऐसा लग रहा है पूरा मैं अपने तीन चार लाख वाले पीसी में ही मज़े कर रहा हूँ। स्मूथ एक्सपीरियंस, कोई दिक्कत ही नहीं। मास्क उतार दिया है, अब हट भाई, मेरे को समझ नहीं आया यहाँ पे मास्क उतारा क्यों इन्होंने। रिस्क नहीं है इतनी, पुलिस वाले शक्लें देख ली दिक्कत होती है। चल भाई हट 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 हट, आया बड़ा। वाइब्रेटिंग मोटर्स भी भाई बहुत अच्छे से काम कर रही है, मतलब कंट्रोलर का मज़ा आ रहा है। हालांकि वो हैप्टिक फीडबैक जो था वो वो मुझे इतना फील नहीं हो रहा, फील क्या नहीं हो रहा, खैर इस गेम के लिए मेरे ख्याल है भी नहीं वो। हो सकता है जो ऑप्टिमाइज्ड वर्जन आए जी टी ए फाइव का उसमें भाई अलग अलग गेम्स पे जो हमारे L one L two R two triggers है वो भाई रिस्पॉन्स करे, तो वो तो वेट करना ही पड़ेगा जब तक आ नहीं जाती है। चलो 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 हो गया बस, गाड़ी में बैठो जल्दी जल्दी, लेट्स गो। अरे वेट, अच्छा मारे तो है नहीं मैंने बंदे। चलो जी हो गया। ये देखो सिनेमैटिक्स जो है ना बीच के, उनका भी काफ़ी अच्छा खासा ग्राफिक्स आपको देखने को मिलेंगे। यार सही में प्यार हो गया, इतने बड़े टीवी में खेलने का अलग ही मज़ा आ रहा है। मतलब जी टी ए फाइव ना मेरे को पी एस थ्री के टाइम पे भी बहुत प्यारी लगती थी, फिर पी एस फोर पे आई तो, तो मैया मतलब खेलने को मिली जब मुझे, तो मुझे लगा यार ये क्या चीज़ है। फिर मैंने जब पी सी में खेली ना ट्वेंटी एटी टी आई में, मैंने कहा भाई ये तो नेक्स्ट लेवल सीन हो गया ग्राफिक्स का। और अब पी एस फाइव में भी अच्छे लग रहे हैं। पेल दिया हमारा बंदा, ओए होए होए होए, ऐसा लग रहा है भाई असली की कोई मूवी चल रही हो टीवी पे। गेम प्ले तो नो डाउट बहुत बढ़िया था। मैंने जो है वो गेम एग्जिट कर दिया है और मतलब अच्छे से दिखाने के लिए पूरे कंसोल को भी रीस्टार्ट कर दिया। तो अब मैं जी टी ए फाइव पे क्लिक करूँगा, देखते हैं भाई लोडिंग स्पीड कितनी है, क्योंकि बहुत बोला जा रहा था, अरे यार ये फिर आ गया ब्रेड हट। हाँ तो बहुत बोला जा रहा था कि बिल्कुल लोडिंग नहीं देखने को मिलेगी एस एस डी एस एस डीज़ की वजह से। इसके बाद जो लोडिंग स्क्रीन आएगी ना वो देखेंगे कितना टाइम, क्योंकि मेरे पीसी में भी भाई N V M E S S D लगी हुई है, उसमें लगभग चार से पाँच सेकंड लोडिंग टाइम लगता है जो ग्राफिक्स वाली लोडिंग आती है। अभी मैं दिखाऊंगा कौन सी बात कर रहा हूँ। अब इसके बाद जो आएगी ना देखना, उसमें मेरे पीसी में लगते हैं तीन से चार या पाँच सेकंड मैक्सिमम, जिसमें है ट्वेंटी एटी टी आई और N V M E S S D है। अब देखते हैं इसमें PlayStation 5 में कितना लगेगा, क्योंकि पी एस फोर में काफ़ी टाइम लगता था। ओ भाई, ओ भाई ये क्या था भाई, लिटरली मैंने क्लिक व्लिक कुछ नहीं किया ना, कट मारा वीडियो में, एक सेकंड भी नहीं लगा। लोडिंग स्पीड भाई जीरो थी, एक सेकंड। हद है यार, एक सेकंड भी नहीं लगा, जैसी वो स्क्रीन आई उसके बाद ही गेम स्टार्ट हो गई सीधा। नेक्स्ट लेवल है भाई ये गेमिंग कंसोल, आप कुछ भी कह लो, मतलब कि ओए होए होए पचास हजार में ऐसी चीज मिल रही है और क्या लोगे भाई। खतरनाक लेवल की एस एस डीज है, जितनी एक्सपेक्टेशन थी भाई उससे ज्यादा खरा निकला। अभी तो ये ऑप्टिमाइज नहीं है जी टी ए 5, जैसे कि मैंने बताया, जब असली में पी एस फाइव की आएगी तो और ज़्यादा मज़ा आने वाला है। ठीक है जी, फिर ख़त्म करते हैं इस वाली वीडियो को। मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कैसी लगी वीडियोस, और अगर आप चाहते हो मैं और भी गेम्स ट्राई करूं पी एस फोर की, पी एस फाइव के अंदर जो बैकवर्ड्स कंपैटिबिलिटी दे रखा है हमें फीचर, तो उसका पूरा फ़ायदा उठाया जाए और वीडियोस में भी बताया जाए, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी लाइक एम रखते हैं भाई इस वीडियो का बीस हज़ार लाइक्स का, आजकल हो नहीं रहे भाई पूरे, सुन लो। <laughs> चलो जी, फिर मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।
Bye.